बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, I am Wajid Ali Kamboh, your chemistry teacher. Student, आज हम एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, that is energy of activation. You may say activation energy. हम इसको EA से रिप्रेजेंट करते हैं। Energy of activation की मुझे डेफिनेशन चाहिए, लेकिन डेफिनेशन मैं लिख देता हूं, डेफिनेशन मैं लिखता हूं, फिर हम उसके एक एक हिस्से को डिस्कस करते हैं। Activation energy, minimum amount of energy, minimum amount of energy other than kinetic energy, other than kinetic energy required for effective collision, effective collisions, that is called the energy of activation. Minimum amount of energy other than kinetic energy of the molecule which is required for effective collision. That अब इन अल्फाज को जरा समझिएगा क्या होते हैं, और ऐसा समझिएगा कि यही बात अगर आपको किसी को समझानी पड़े तो आप कैसे समझाएंगे। देखो, मैं कहता हूं कि जब ये रिएक्शन होता है ना, सपोज मेरे पास ये A2 है प्लस B2 है, ये Reactants हैं और इससे 2AB बना। ये जो दो हैं these are reactants, और ये जो मेरे पास पड़ा this one is the product, this one is the reaction, ये रिएक्शन हुआ। अब इस रिएक्शन में मैं कहूंगा कि रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने से पहले वो एक होमोजीनियस मिक्सचर बनाते हैं, यानी reactant molecule before converting into product, reactant molecules, ये जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स हैं ये प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने से पहले reactant molecules they form the homogeneous mixture, ये होमोजीनियस मिक्सचर बनाते हैं, पहली बात। अब उस होमोजीनियस मिक्सचर में रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल आपस में कोलाइड करते हैं, कोलाइजन होती है। अब ये जो कोलाइजन होती है ना, अब इस पे आओ असल नुक्ते पे, रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल होमोजीनियस मिक्सचर में आपस में कोलाइड करते हैं। ये कोलाइजन दो किस्म की है, एक को हम कहते हैं ineffective collision, ineffective collision, Ineffective collisions mean वो कोलिजन जो बेसूद है, बेसूद है, बेफायदा है, कोई उसका काम नहीं, यानी जिसमें रिएक्टेंट मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होते। क्या मैं कहूंगा? नो प्रोडक्ट फॉर्मेशन, प्रोडक्ट नहीं बनता। रिएक्टेंट मॉलिक्यूल कोलाइड करते हैं, जस्ट बाउंस बैक, कोलाइड करके वैसे ही पीछे हट जाते हैं, bounce back, bounce back without converting into product. Such a collision is called ineffective, बेफायदा कोलिजन। दूसरी आ गई effective collision. The second one is effective collision. Effective से मुराद ये फायदामंद है। क्या मतलब फायदामंद है? क्या मतलब? इसमें रिएक्टेंट जो है that converts into product. क्या होता है इसमें? Reactant that converts into product. तो ऐसी कोलिजन जिसमें रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए, such a collision is called effective collision. मेरा क्वेश्चन, जब दो मॉलिक्यूल्स आपस में कोलाइड करते हैं, अफेक्टिव कब होगी, इनअफेक्टिव कब होगी? अफेक्टिव कोलिजन के लिए दो कंडीशंस पूरी करना लाजमी है। कंडीशन क्या है? यानी necessary conditions for effective collision. Effective collision के लिए नेसेसरी कंडीशन, पहली बात नंबर 1, ये मॉलिक्यूल जो आपस में कोलाइड करने के लिए आ रहे हैं ना, ये मॉलिक्यूल्स जो आपस में कोलाइड करने के लिए एक दूसरे की तरफ अप्रोच करते हैं, due to their motion they possess the kinetic energy. Kinetic energy, अब इनकी Kinetic energy के साथ साथ they must have a small amount of other energy that is called energy of activation. इसका मतलब है जो मॉलिक्यूल कोलाइड कर रहे हैं उन मॉलिक्यूल्स के पास अपनी Kinetic energy के साथ साथ एक्स्ट्रा अमाउंट में थोड़ी सी और एनर्जी भी होनी चाहिए, minimum amount of energy other than kinetic energy तो उनकी अपनी है, जो कि चाहिए किसके लिए? इफेक्टिव कोलिजन के लिए। तो इफेक्टिव, एक तो ये, यही हमारा टारगेट है। दूसरी बात, दो मॉलिक्यूल आपस में कोलाइड कर, उनके पास एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन है, लेकिन उनकी कोलिजन फिर भी इफेक्टिव नहीं है। अब क्या मसला है? अब दूसरी कंडीशन पूरी नहीं हो रही, और वो दूसरी कंडीशन क्या है? वो है नंबर 2 पे, they must collide with proper orientation. Molecules को प्रॉपर ओरिएंटेशन से कोलाइड करना चाहते हैं। क्या मतलब प्रॉपर ओरिएंटेशन? मतलब मॉलिक्यूल्स के वो हिस्से आपस में कोलाइड करें, मॉलिक्यूल्स के वो एटम जब at the time of collision, at the time of collision वो एटम आपस में कोलाइड टकराएं जिनके दरमियान न्यू बॉन्ड फॉर्मेशन होती है।
तो that is called proper orientation. लेकिन जब दो मॉलिक्यूल्स आपस में टकरा रहे हैं, उनके अगर वो एटम आपस में टकराएं जिनके दरमियान नया बॉन्ड नहीं बनना, तो हम कहेंगे that is improper orientation. तो दो कंडीशन, अगर कोई मॉलिक्यूल कोलिजन के वक्त ये दो कंडीशंस पूरी करता है तो such a collision is called effective collision, और Effective collision के नतीजे में, Effective collision के नतीजे में reactants is converted into product. मैं पहले भी आपसे कई दफा डिस्कस कर चुका हूं। मैंने आपसे कहा था कि हर वो फैक्टर जो number of effective collisions per second, collisions per second उसको अफेक्ट करता है, वो रेट ऑफ रिएक्शन को भी अफेक्ट करता है। मैं यूं भी कह सकता हूं कि rate of reaction is directly proportional to, rate of reaction is directly proportional to frequency of effective collision. Effective collision, जितनी Effective collision ज्यादा फ्रीक्वेंटली होगी उतना रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट होगा। और वो जो हमने पीछे factors affecting rate of collision को, रेट ऑफ रिएक्शन को पढ़ा था ना, उसमें हमने बुनियाद इसी पॉइंट को ही बनाया था। ये जो मैंने आपको ऊपर ये बात की है ना, मैं इसको एक और अंदाज में भी आपके सामने लाता हूं, जरा तवज्जो कीजिएगा। मेरा क्या अंदाज है? मेरा अंदाज ये है, जरा गौर से सुनना। मैं आपसे कहता हूं कि ये आपके पास एक रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट A2 plus B2, ये Reactants है, ये A2 B2। अब ना ये प्रोडक्ट इनका बन गया, ये रिएक्टेंट है तो इनसे ये प्रोडक्ट बन गया AB, चलें मैं इसको यूं AB plus AB, ये product. These are reactants and this one is the product, ये प्रोडक्ट। अच्छा, मैंने बीच में एक चीज छोड़ दी है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ही तो आप डिस्कस करना है, उसी से तो हम गुफ्तगू आगे लेके जाएंगे। अच्छा, वो है मेरे पास ये A and B, ये वाला। अब ये वाला पॉइंट, ये रिएक्टेंट, ये प्रोडक्ट, ये बीच में एक Transition state आ गई। This is transition state. Transition state, transition का मतलब होता है इन बिटवीन, यानी वो स्टेट जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के दरमियान है, Transition state. इसमें क्या होता है, ये ओल्ड बॉन्ड है और ये ब्रेक हो रहा है, ये बी और बी में ये ओल्ड बॉन्ड है, ये ब्रेक हो रहा है, ये न्यू बॉन्ड है, ये यहां फॉर्मेशन हो रही है, ये फॉर्मेशन हो रही है। इस Transition state में क्या होता है, इसमें ओल्ड बॉन्ड ब्रेकेज हो रही होती है और न्यू बॉन्ड फॉर्मेशन हो रही होती है। ये Transition state, ये जो Transition state है ना, इसका नाम क्या है? इसका नाम है एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स।
इसको हम एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, इसे सिग्मा कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं। अब एक मिनट पहले बात आपको बताता चलूं, वो चीज आप क्लियर कर लो। वो क्या, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स अलग चीज है, रिएक्शन इंटरमीडिएट अलग चीज है, दोनों में जमीन आसमान, दोनों ही अलग अलग एंटिटीज। दोनों में क्या मैंने कहा, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स जिसे आप Transition state का नाम, ये रिएक्टेंट, ये प्रोडक्ट, ये रिएक्टेंट, इसको क्या कहते हैं, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स। इसको फिर Transition state इसलिए कहते हैं कि ये दो यानी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के दरमियान है, ट्रांजिशन मीन इन बिटवीन। अच्छा, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स मैंने क्या कहा, आपने ना दो चीजों को अलग अलग करना है। मैंने कहा कि आपने ना, मैं यहीं पे लिखूंगा, मैं आपसे कह रहा हूं कि आप दो चीजों को खुदारा अलग अलग समझें। एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स और चीज है, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स ये और चीज है, ट्रांजिशन रिएक्शन इंटरमीडिएट और चीज है। रिएक्शन इंटरमीडिएट ये पहले हमें पता तो चले, ये तो हो गया एक्टिवेट, ये तो नजर आ रहा है, ये रिएक्शन इंटरमीडिएट कौन सी चीज है बेटा जी? रिएक्शन इंटरमीडिएट हैं free radicals, carbocation, carbanion, carbene, ये सारे के सारे क्या हैं, रिएक्शन इंटरमीडिएट। जब एक रिएक्शन एक से ज्यादा स्टेप्स में मुकम्मल होता है, जैसे आप SN1 या E1 पढ़ते हैं, तो SN1 या E1 का जो फर्स्ट स्टेप है उसमें आपके पास जो टर्शियरी अल्काइल हैलाइड है that form the carbocation, और वो जो कार्बोकैटायन है उस पर फिर न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है तो आपके पास प्रोडक्ट बनता है। उसमें वो जो कार्बोकैटायन बना that is a reaction intermediate. इस तरह आप वो हैलोजिनेशन ऑफ अल्केन पढ़ते हैं जो जिसमें फ्री रेडिकल इन्वॉल्व होता है, that free radical is reaction intermediate. इस तरह कार्बीन, एल्कोक्साइड, ये सारे के सारे क्या हैं, these are reaction intermediate. Reaction intermediate और चीज है, एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स और चीज है। ये जो एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स है ना, इसके बारे में चार पांच बातें, उनको फिर मैं ग्राफ की सूरत में भी आपको समझाऊंगा। एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स के बारे में पहली बात, ये जो एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स है ये हाईली एनर्जी स्टेट है। ये मैं भी आपको बताऊंगा, ये मेरी बातों को याद रखना है। अभी मैं आपको ग्राफ में बताऊंगा कि एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स की एनर्जी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट दोनों से ज्यादा है। अब जितनी एनर्जी ज्यादा होती है, हम कहते हैं ना energy is inversely proportional to stability. जितना कोई सिस्टम हाई एनर्जी पे जाता है उतनी उसकी स्टेबिलिटी कम होती जाती है। इसका मतलब है जितना ये हाई एनर्जी रखता है उतना ये लीस्ट स्टेबल है। स्टेबल इसकी एग्जिस्टेंस बहुत कम है, बहुत कम है। बाद लोग कहते हैं ये 10⁻¹⁰ सेकंड तक एग्जिस्ट करता है, इतनी। उसके बाद ये या प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा अगर Effective collision होगी, और अगर Ineffective collision होगी तो वो दोबारा रिएक्टेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। अच्छा, दूसरी बात, इसको can not be isolated.
Can not be isolated. आप ना ये इतना अनस्टेबल है कि आप इसको रिएक्शन मिक्सचर में से अलग नहीं कर सकते। हालांकि ये जो रिएक्शन इंटरमीडिएट है ना, they can be isolated from reaction mixture, उनकी स्टेबिलिटी इससे कदरे ज्यादा होती है और उनकी एनर्जी इससे कम होती है। इसका मतलब है ये अलग चीज है, ये अलग चीज है, दोनों को आप मिक्स नहीं कर सकते, दो अलग अलग। ये जो मैंने आपको बात बताई है ना, इसी बात को मैं एक और अंदाज में भी आपके सामने लाता हूं, जरा देखें जी स्टूडेंट। अब मैं एक और अंदाज में यही गुफ्तगू करता हूं। देखो, मैंने आपसे कहा ये रिएक्टेंट का मॉलिक्यूल है, ये रिएक्टेंट का मॉलिक्यूल है, ये Reactants के मॉलिक्यूल हैं। अब ये एक दूसरे की तरफ अप्रोच करते हैं for collision, due to their motion they possess the kinetic energy. अगर आप एक मॉलिक्यूल की बात करते हैं तो you must have its average kinetic energy, और ये भी अपनी Kinetic energy रखता है। ये अब एक दूसरे की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, जैसे जैसे ये करीब आते जा रहे हैं ना, ये स्लो डाउन होते जा रहे हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे जैसे करीब आते जा रहे हैं ये स्लो होते जा रहे हैं। स्लो होने का मतलब क्या है? इनकी Kinetic energy कम होती जा रही है, कम होती जा रही है। अगर इनकी Kinetic energy कम हो रही है, कम हो रही है, तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन एनर्जी तो कहता है एनर्जी को अपडेट, तो वो फिर एनर्जी किस में कन्वर्ट होती है? Kinetic energy कम हो रही है and that converts into potential energy. Potential energy बढ़ती जा रही है। जब ये बिल्कुल दूर दूर थे, जब ये बिल्कुल दूर दूर थे दोनों मॉलिक्यूल, इनमें कोई अट्रैक्शन नहीं थी, कोई रिपल्शन नहीं थी, तो इनकी मोशन की वजह से Kinetic energy थोड़ी, लेकिन अट्रैक्शन और रिपल्शन ना होने की वजह से इनमें कोई पोटेंशियल, ये जो Potential energy होती है ना, that is due to attraction और रिपल्शन, और ये जो Kinetic energy होती है that is due to motion. लेकिन अब जैसे एक दूसरे की तरफ बढ़ते हैं, अब इनमें एक दूसरे की तरफ बढ़ते हैं, बढ़ने की वजह से अब ये स्लो होते जा रहे हैं। स्लो का मतलब है कि इनका जो इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड्स है ना, अब एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं। उस रिपल्शन की वजह से सिस्टम की एनर्जी बढ़ रही है, Kinetic energy कम हो रही है, तो वो कौन सी एनर्जी जो इंक्रीज कर रही है? That is potential energy, that is potential. एक वक्त आया कि ये दोनों मॉलिक्यूल एक दूसरे के क्लोज इनफ आ गए, क्लोज इनफ। अगर ये लफ्ज आपको समझ आ जाए ना कि मैं क्लोज इनफ से मेरी क्या मुराद है, क्लोज इनफ, क्लोज इनफ से मुराद है कि इससे मजीद करीब नहीं आ सकते, जितना करीब आ सकते थे आ गए। अब मैं उस वक्त की बात कर रहा हूं। अब क्या होता है? अच्छा, ये याद रखना कि ये क्लोज इनफ जब आ गए ना, मैं वो बार बार में करता हूं, जब ये क्लोज इनफ आ गए They stop for a while, कुछ देर के लिए रुक जाएंगे, कुछ देर के लिए, कितनी देर के लिए? 10 raised power -10 second के लिए रुकेंगे। रुक गए, जब रुक जाएंगे, जब क्लोज इनफ आ गए, रुक गए, stop stop for a while, रुक गए कुछ देर के लिए, Kinetic energy जीरो हो गई, तो फिर वो सारी की सारी किस में कन्वर्ट होगी? वो Potential energy में, Potential energy मैक्सिमम हो गई। इस लम्हा को, इस स्टेट को, जब ये क्लोज इनफ आ गए, जब ये कुछ देर के लिए रुक गए, जब Kinetic energy जीरो होगी, जब Potential energy मैक्सिमम होगी, इस लम्हा को हम कहते हैं एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स। इस स्टेट को हमने क्या कहा? Transition state, transition state. और इस Transition state पर यह आपके पास जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, इनका ये जो स्ट्रक्चर बना, कॉम्प्लेक्स बना, this is called activated complex. It has highest potential energy. अब इसके बाद अगर ये कोलिजन इफेक्टिव होगी, यानी दो बातें कि अगर इसके पास एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन भी होगी और Proper orientation से कोलाइड भी कर रहे होंगे, अगर ये दो कंडीशन फुलफिल होती हैं तो ये कंडीशन, ये कोलिजन क्या होगी? इफेक्टिव। और Effective collision they will convert into product. और अगर ये कोलिजन इनइफेक्टिव होगी, they will just collide and bounce back without converting into product. ये मैंने वही बात जो पीछे वो आपको समझा दी। अब ये जो दोनों बातें हैं ना जो मैंने अभी तक आपसे की हैं, मैं इनको एक ग्राफ की सूरत में आपके सामने लाना, जरा नोट करना मैं ग्राफ आपको क्या समझाता हूं। देखो मैं ना ग्राफ ए को आपको समझाता हूं Exothermic reaction के लिए, एक्सोथर्मिक, और एक मैं ग्राफ आपको समझाता हूं Endothermic reaction के लिए। ये मैं साइड बाय साइड ताकि मैं आपको ना कंपैरिजन दे रहा हूं। Reaction, entry test is the other name of comparative study, ये मैं पहले दिन से कह रहा हूं। कंपैरेटिव स्टडी से आप चीजों को बेहतर अंदाज में समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं, सीख सकते हैं। मैं यहां पे दो ग्राफ बनाता हूं। पहला मेरा जो ग्राफ है ना वो ये है। तो ग्राफ में मैं जो जो चीजें आपके सामने लाऊंगा जरा उसको नोट कीजिएगा। ये मैं इसके लिए ग्राफ बना रहा हूं। अब इसमें ना ये जो एक्स एक्सिस है ना, एक्स एक्सिस पे मैं ले रहा हूं रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स। क्या मतलब ये रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स? रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स के मुराद है वो स्पीशीज जो रिएक्शन में हिस्सा लेते हैं, तीन ही है, रिएक्टेंट, प्रोडक्ट और एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स। इन तीनों को हम रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स कहते हैं। इधर भी वही रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स। अब ये ग्राफ में ना जितनी मैं बातें बताऊंगा सारे के सारे वो, ये आपके पास पुट है, सारे के सारे वो एमसीक्यूज है। अब एमसीक्यू की या भरमार होने जा रही है, जरा गौर से सुनना। मैं आपसे अक्सर कहता हूं ना, मैं आपसे कॉन्सेप्ट क्लियर करवाता हूं, कॉन्सेप्ट क्लियर करवाता हूं। सबसे बड़ा मसला जो है ना एंट्री टेस्ट में, वो 2-3 फेजेस हैं। मैं आपको अब हकीकत बताऊं कि एंट्री टेस्ट में क्या प्रॉब्लम है। आपने एफएससी अच्छी तरह पढ़ी होती है, ये जो मैं आपको पढ़ा रहा होता हूं एक्चुअली मैं आपको एफएससी से एंट्री टेस्ट की तरफ लाता हूं। ये सारी चीजें आपने एफएससी में पढ़ी हुई है। बात स्टूडेंट यही क्वेश्चन करते हैं ना कि सर आप हमें एफएससी तो पढ़ाए जा रहे हैं, भाई मैं एफएससी ही पढ़ाऊंगा ना, लेकिन मैं आपको एफएससी की बातें एंट्री टेस्ट के अंदाज में पढ़ाऊंगा। आपने हर एक टॉपिक को किस एंगल से देखना है, ये मैं आपको बीएससी और एमएससी तो नहीं पढ़ानी, उसमें से तो पेपर नहीं ना आएगा। मैं आपको टाइम क्यों जाया करूं, मैं आपको क्यों मुश्किल में डालूं, मैं आपको क्यों ज्यादा प्रेशराइज करूं? मैं तो वही चीजें आपको पढ़ाऊंगा ना जो आपके एमडी के पेपर में आएंगी, मैं एक्स्ट्रा तो नहीं पढ़ाऊंगा ना। तो मैंने आपको एफएससी से एंट्री टेस्ट पे लाना है। अब आप एंट्री टेस्ट आप इतने 2-4 महीने मेरे से पढ़ रहे हैं, आप किसी इंस्टीट्यूशन से पढ़ रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, what ever the case. अब इसके बाद आपको कंसेप्ट आ गए, कंसेप्ट क्लियर हो गए, अब असल मसला शुरू हो गया। उन कॉन्सेप्ट को एमसीक्यू पर अप्लाई कैसे करना है ये आपको नहीं आता, आपको समझ ही नहीं आ रही कि जो मेरा कंसेप्ट है वो यहां अप्लाई कैसे हो रहा है, अप्लाई कैसे हो रहा है, तो उसकी एप्लीकेशन वो समझ नहीं होती। अब मैं आपको कॉन्सेप्ट देता हूं, फिर एमसीक्यू उस पर अप्लाई कैसे करना है ये आपको देखना पड़ेगा। सुनो पहली बात, Exothermic reaction में जो Reactants है ना वो हाई एनर्जी पे होते हैं। हम कहते हैं ये Reactants है A plus B, ये Reactants हैं, इनकी इंथैल्पी ज्यादा है, इंथैल्पी। इधर आपके पास ये प्रोडक्ट आ गया, ये C plus D, ये HP HR, enthalpy of product, enthalpy of reactant, इन दोनों की इंथैल्पीज का डिफरेंस ले लो, difference that is called delta H। और एक्सोथर्मिक की सूरत में उसकी वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव। ये आप क्या डेल्टा एच, डेल्टा एच क्या होगा, enthalpy of product minus enthalpy of product minus enthalpy of reactant. ये तो एक मैंने आपको इंथैल्पी के लिहाज से बात कर दी। अब दूसरी बात, ये ना रिएक्टेंट डायरेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होते। रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने से पहले they have to cross a hill, एक पहाड़ी अबूर करनी पड़ती, ये पहाड़ी अबूर करनी पड़ती है। इस हिल की हाइट जो है, यहां पे आपके पास वो एक्टिवेटेड कंप्लेक्स पाया जाता है at the top of the hill, यहां पे है वो एक्टिवेट, यहां पे है वो Transition state. इसका मतलब है रिएक्टेंट पहले ऊपर और यहां से फिर इधर को आते, they have to cross this hill height. अब यहां से लेकर रिएक्टेंट से लेकर यहां तक ये जो Potential energy, ये this is called energy of activation. अब एक तो ये मैंने बताया, इसमें दो तीन बातें मैं आपको बता गया। रिएक्टेंट, प्रोडक्ट, इसकी इंथैल्पी HR, इसकी इंथैल्पी HP, दोनों का डिफरेंस लो डेल्टा H, और एक्सोथर्मिक की सूरत में डेल्टा H negative. अब जब रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होते हैं, they have to cross a hill. At the top of the hill we have the transition state. The name of that state is called activator complex. Reaction coordinates तीनों आ गए, रिएक्टेंट भी आ गए, प्रोडक्ट भी आ गया, Activator complex. और इस एनर्जी को, ये आज हमारी डिस्कशन Energy of activation. अब दूसरी तरफ आए, मेरे पास अब ना ये Reactants है A plus B, A plus B, और रिएक्टेंट की इंथैल्पी को मैं HP कहता, HR कहता हूं। ये मेरे पास Products हैं C plus D, और इनकी इंथैल्पी को मैं HP कहता हूं। इन दोनों की इंथैल्पी का डिफरेंस, उसे मैं डेल्टा H लेता हूं, और एक्सो एंडो की सूरत में उसको मैं पॉजिटिव लेता हूं। ये बात है, ये जो मैंने बात की ना, ये थर्मोडायनामिक्स का टॉपिक है, उसमें ये हम बातें करते हैं, enthalpy, delta H, enthalpy change वगैरह उसको। अब रिएक्टेंट डायरेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होती। रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट होने के लिए पहले ये हिल हाइट क्रॉस करनी पड़ती है। At the top of the hill we have the activated complex. यहां पे आपके पास एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स है। अब यहां से यहां तक ये वाला जो डिस्टेंस है, this is called energy of activation. अब ये मैंने आपको दो चार बातें बताई, मैंने कहा इसमें बहुत सारे एमसीक्यू छुपे हुए हैं। मैं एक ना एग्जांपल लेके आपको कुछ और बातें समझाने की कोशिश करता हूं। देखो मेरे पास एक रिएक्शन है, रिएक्शन है 2H2 plus O2 goes to 2H2O, ये वाटर फॉर्म हो रहा है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के कॉम्बिनेशन से, और इसकी जो डेल्टा H है वो -285.5 किलो जूल पर मोल है। ये एक आ गया। अच्छा, अब मैं एक और रिएक्शन लिखता हूं, वो मेरे पास है 2H2O goes to 2H2 plus O2, और इसकी जो डेल्टा H है वो है प्लस 285.5 किलो जूल पर मोल। अब ये जरा देखो, ये दो हैं, ये ना बेटे जी, ये इसमें ये रिएक्टेंट है, इसमें ये प्रोडक्ट है, इसमें वाटर प्रोडक्ट है, इसमें वाटर रिएक्टेंट है, यानी ये दोनों रिएक्शन रिवर्सिबल नहीं है।
रिवर्सिबल नहीं है, ये दोनों रिएक्शन एक दूसरे के अपोजिट हैं। मैं दो टर्म इंट्रोड्यूस करवा गया, अपोजिट और रिवर्सिबल। रिवर्सिबल वो रिएक्शन होता है जिसमें गिवन कंडीशन पर टेम्परेचर, प्रेशर वगैरह वगैरह, गिवन कंडीशन पर रिएक्टेंट प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट रिएक्टेंट में इंटरचेंज हो रहे हों, गिवन कंडीशन पर। लेकिन इस रिएक्शन को होने के लिए टेम्परेचर और चाहिए, कंडीशन और है, इसकी कंडीशन और है। ये दोनों रिएक्शन सेम कंडीशन पर नहीं हो रहे। अगर सेम पे होते तो मैं कहता इसे ये रिवर्सिबल है, लेकिन ये डिफरेंट कंडीशन पे होते हैं, इसलिए आप इनको अपोजिट कह सकते हैं, अपोजिट रिएक्शन। एक और चीज, जैसे आप वो लैटिस एनर्जी को देखते हैं, लैटिस एनर्जी भी इसी तरह, लैटिस एनर्जी के केस में भी डेल्टा एच, आप सोडियम क्लोराइड की बात करो, डेल्टा एच नेगेटिव भी आता है जब सोडियम क्लोराइड बन रहा होता है, डेल्टा एच पॉजिटिव आता है जब सोडियम क्लोराइड को आप डीकंपोज करते हैं। तो इसका मतलब वो दोनों वो अपोजिट रिएक्शन है, रिवर्सिबल नहीं है। रिवर्सिबल और होता है ए गिवन कंडीशन पर रिएक्टेंट प्रोडक्ट में। अच्छा, अब ये अपोजिट रिएक्शन है, इनकी ना फर्ज करें मैंने ये एक्सो है ना, एक्सो, इसके लिए मैंने ये ग्राफ इसका है, इसमें ए और बी ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन है, इसमें सी और डी वाटर है, ये ग्राफ इसका है, और ये वाला जो ग्राफ है ये इसका है। मेरे क्वेश्चन आपसे, जितनी आपको समझ आई आप उतना जवाब दीजिएगा। मेरा क्वेश्चन आपसे कि इन दोनों अपोजिट रिएक्शन में इंथैल्पी चेंज का क्या फर्क है, इन दोनों में इंथैल्पी चेंज किसकी ज्यादा है किसकी कम है? तो आंसर है दोनों की इंथैल्पी चेंज सेम है। ये जो नेगेटिव और पॉजिटिव है ना, इसका वैल्यू से कोई तल्लक नहीं। ये नेगेटिव पॉजिटिव सिर्फ हमें कन्विंस करता है कि एनर्जी रिलीज हो रही है या एनर्जी अब्सॉर्ब हो रही है, अदरवाइज इसका बाकी किसी चीज से कोई तल्लक नहीं। इसका मतलब है एक्सोथर्मिक Endothermic reaction, अगर कोई दो अपोजिट रिएक्शन एक्सो और एंडो हैं, उनकी डेल्टा एच वैल्यू सेम होती है। दूसरी बात, क्या इन दोनों की एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन वैल्यू भी सेम है? आंसर है नो। जो एक्सो है उसकी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन इतनी है और जो एंडो है उसकी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन इतनी है। यानी अगर मैं एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन की बात करूं तो जो एक्सोथर्मिक हैं उनकी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन कम है और एंडोथर्मिक की एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन ज्यादा है। और एक और भी बात, वो भी एक बहुत खूबसूरत पॉइंट, यही जो मैंने आपसे डिस्कस किया ना, ये रिएक्शन फॉरवर्ड जा रहा है, अगर इसी को ही रिवर्स लाओ तो वो ये बन जाता है, यानी इसको ही आप इस शक्ल में भी ला सकते हैं। अच्छा, एक और भी जरा चीज नोट करो ना, अगर आप इस केस में देखो, इस केस में देखो, अगर आप एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन मिनिमम भी लाएंगे, तो इतनी आएगी ना, ये इतनी आएगी। लेकिन अगर मैं एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन ये यहां तक आएगी, ये यहां तक, फिर भी चलें यहां से लेकर यहां तक तो डेल्टा एच के बराबर आती ना, लेकिन थोड़ी सी तो ज्यादा होती है ना, थोड़ी सी, यानी Endothermic reaction के लिए, Endothermic reaction के लिए जो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन है वो डेल्टा एच से थोड़ी सी ज्यादा होगी, थोड़ी सी ज्यादा होगी। लेकिन जो Exothermic reaction है ना, इसकी डेल्टा एच ये है, तो मैं अगर यूं बनाऊं ये वाला, तो इसका मतलब है इसकी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन जो है ये डेल्टा एच अगर ज्यादा है तो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन जो है वो कम हो सकती है। एक्सोथर्मिक के केस में डेल्टा एच और एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन बराबर भी हो सकती है, कम ज्यादा भी हो सकती है, लेकिन एंडोथर्मिक के केस में एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन हमेशा डेल्टा एच से ज्यादा होगी, चाहे थोड़ी सी ही ज्यादा हो। एक और बात, how can we calculate the energy of activation? Calculating energy of activation, मैं कैलकुलेटिंग EA। बेटा जी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन इसको कैलकुलेट करने के लिए ना we have the Arrhenius equation, वो पहले भी कई दफा मैं आपसे शेयर कर चुका हूं। Arrhenius equation, Arrhenius equation मेरे पास है के, ये स्मॉल के रिएक्शन कांस्टेंट, अच्छा तो K AE minus EA over RT। जी। अब इसमें ना, इसमें एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन का के से क्या ताल्लुक है? एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन और के और energy of activation inversely proportional है। अगर नेगेटिव ना आना होता तो फिर तो डायरेक्ट लग रहे हैं, नेगेटिव इसको चेंज कर देता। और दूसरी बात, के का टेम्परेचर से क्या ताल्लुक है? K inversely directly proportional to temperature. ये जो दो बातें हैं ना, ये मैंने आपको यहां से समझाई। एक बहुत खूबसूरत बात मैंने आपसे कहा था कि बेटा जी K that is equal to rate of reaction. कब कब ये आपस में बराबर होते हैं? When concentration of reactants are in unity, very first lecture of this unit, when concentration of reactants are unity then K is equal to, इसका मतलब मैं K की जगह पे रेट लिख सकता हूं। अगर K की जगह पे मैं रेट लिखूंगा तो मेरे पास आएगा rate of reaction is inversely proportional to energy of activation. क्या मतलब? यही तो MCQ है। ऐसे रिएक्शन जिनकी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन कम होगी उनका रेट फास्ट होगा। जितनी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन कम करते जाओगे उतना। मैं आपके सामने एक डिस्कस करता हूं। चलो मुझे बताओ ये रिलेशन मैंने आपको क्या समझाया। मेरे पास ना ये तीन तरह के रिएक्शंस हैं। एक जिसको मैंने ब्लू से शो किया ये ए है, ये ए है, ये बी है ब्लैक वाला, और ये सी है रेड वाला। अब इन तीनों में एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन देखो, ये ब्लू की कम है, ब्लैक इस रिएक्शन की ज्यादा है और रेड वाले की उससे ज्यादा है। और अगर मैं कहूं कि इन तीनों केसेस में किस रिएक्शन का रेट स्लो है, तो what will, जिसकी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन सबसे ज्यादा, और वो कौन सा, रेड, सी। तो सी, तो energy of activation is inversely proportional to rate. और इसी में ना आपने ये तो बता दिया ना, इसी में आप कह सकते हो कि अगर आप के की जगह पे रेट लिखे तो rate directly proportional to T। एक तो ये आ गया, ये रिलेशन आपने, ये सारे एमसीक्यूज मैंने लिखे। एक और बात, हम एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को कैसे कैलकुलेट करते हैं, यही Arrhenius equation. इस Arrhenius equation को आगे फर्दर आप सॉल्व करें तो आपके पास जो फाइनल आएगा वो ये है, EA energy of activation, EA minus slope cross 2.303 R, ये आर वही जनरल गैस कांस्टेंट are, ये है ये। अब इसमें स्लोप क्या होता है, स्लोप आप जानते हैं ना, वो tan theta जो है वो हमें स्लोप देता है। बहरहाल मैं तो आपको अब ना इसकी अपनी आगे इसको समझना होता है कि इससे ये कैसे डिराइव किया गया। बहरहाल मैं तो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन के बारे में ये बातें आपसे कर रहा था। एक आखिरी बात, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। आखिरी पॉइंट ये है कि अगर आप हम कैटलिस्ट के बारे में क्या कहते हैं, कैटलिस्ट दो तरह के होता है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। पॉजिटिव कैटलिस्ट क्या करता है, वो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को कम करता है। अगर यहां मैं पॉजिटिव कैटलिस्ट यूज करूं वो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को कम करेगा, और अगर मैं नेगेटिव कैटलिस्ट यूज करूं तो वो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को इंक्रीज करेगा। यानी मैं इसमें बात करता हूं, ये रिएक्शन जो है ना, इसमें मैं इसमें कैटलिस्ट यूज करता हूं, पॉजिटिव कैटलिस्ट। अगर मैं पॉजिटिव कैटलिस्ट यूज करूंगा तो वो ये इसको यूं कर देगा। क्या मतलब, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को वो क्या कर देगा, कम, और एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को कम करने पर वो रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज, पॉजिटिव कैटलिस्ट। अच्छा, वो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को कैसे कम करता है? एक्चुअली जो कैटलिस्ट है वो पाथ ऑफ रिएक्शन को चेंज करता है, you may say mechanism of reaction change करता है। A catalyst decreases the energy of activation by changing the path of reaction. Path of reaction, the other name of path of reaction is mechanism of reaction. तो मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन को कम करता है, मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन को चेंज करता है, you energy of activation कम करता है, और इस तरह रेट ऑफ, जो नेगेटिव कैटलिस्ट है वो क्या करता है, नेगेटिव कैटलिस्ट वो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को बढ़ा देता है। जब एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन बढ़ेगी तो रेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और वो भी ऐसे ही, वो भी मैकेनिज्म को इतना मुश्किल कर देता है, मैकेनिज्म में नंबर ऑफ स्टेप्स इतने डाल देता है कि अब एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन राइज कर जाती है, और एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन यानी हिल हाइट बढ़ जाती है, और जितनी हिल हाइट बढ़ेगी उतना रेट स्लो हो। My dear student, all this is about energy of activation.
ये था हमारा आज का लेक्चर। मैंने इसमें ना Energy of activation आपके साथ डील किया, आपको समझाया। मुझे उम्मीद है कि आप इन चीज़ों को समझ भी गए होंगे और आप इस अंदाज में समझ गए होंगे कि यही बात किसी और को पढ़ानी पड़े तो आप पढ़ा सकेंगे। मैं रोज़ाना कहता हूँ, इल्म फैलाने के इस अमल में आप मेरे हमनवा हैं, आप मेरे साथी हैं। हम इल्म की इस रोशनी को हर जगह फैलाएंगे, chemistry को और इल्म के हुसूल को हम आसान से आसान बनाएंगे। मैं आपके साथ हूं, अल्लाह की मदद, अल्लाह की रज़ा हमारे इस अमल में हमारे साथ है। अल्लाह ताला आपको दुनिया में और आखिरत में कामयाबी नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।